नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। bihar की राजनीति में एक आज बड़ा भूचाल आया है और नीतीश सरकार में मंत्री डॉक्टर संतोष सुमन ने इस्तीफा दे दिया है। जी हां, पूर्व bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के बेटे और हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के प्रमुख डॉक्टर संतोष सुमन ने आज bihar के Nitish Cabinet से इस्तीफा दे दिया है और उन्होंने अपना इस्तीफा bihar के संसदीय कार्य मंत्री विजय कुमार चौधरी को सौंपा है। सूत्रों से मिल रही इस खबर के अनुसार bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने आज विजय कुमार चौधरी से मुलाकात की थी। कहा जा रहा है कि उस मुलाकात के दौरान संतोष सुमन भी उनके साथ थे और इसी दौरान उन्होंने अपना इस्तीफा दिया है। संतोष सुमन जो कि हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के प्रमुख हैं और जीतन राम मांझी के बेटे हैं, ये लगातार पिछले कुछ समय से नीतीश सरकार पर हमलावर बने हुए थे। वर्ष 2024 के लोकसभा चुनाव के पहले हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा को बेहतर, अ, सीटें देने की मांग की जा रही थी और इन सब के बीच लगातार मांझी के कई ऐसे बयान आए थे जिससे यह दिख रहा था कि nitish kumar से उनकी तलखियां बनी हुई हैं और वो किसी भी वक्त nitish kumar से अलग हो सकते हैं। तो इन सब के बीच अब जो सूत्रों के अनुसार खबर आई है उसके अनुसार संतोष सुमन ने अपना इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने आज अपना जो इस्तीफा है वह bihar के संसदीय कार्य मंत्री विजय कुमार चौधरी को दिया है। Nitish Cabinet से उनका यह इस्तीफा बेहद मायने रखता है। वह मौजूदा समय में एस सी एस टी कल्याण मंत्री हैं और bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के बेटे होने के नाते वह bihar की राजनीति में दलित चेहरे के रूप में लगातार नीतीश मंत्रिमंडल में एक चेहरे के रूप में शामिल थे। तो पिता के साथ गए संतोष कुमार सुमन ने अपना इस्तीफा bihar के संसदीय कार्य मंत्री विजय कुमार चौधरी को दिया है। दरअसल दोनों के बीच में पहले भी कई बार मुलाकात हो चुकी है, यानी कि जो संसदीय कार्य मंत्री विजय कुमार चौधरी हैं और bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी हैं, इन दोनों ने पहले भी कई बार मुलाकातें की थी। माना जा रहा था कि जीतन राम मांझी जो कि लगातार नीतीश सरकार की चाहे शराबबंदी की नीति हो चाहे फिर अलग अलग नीतियां हो, इन सब पर हमलावर थे। तो इन सब को लेकर के उनकी नाराजगी को दूर करने का जो जिम्मा था वह vijay chaudhary को सौंपा गया था। इसी को लेकर के विजय कुमार चौधरी और जीतन राम मांझी की मुलाकातें पिछले कुछ जो एक डेढ़ महीने हैं उसके दौरान कई बार हो चुकी थी और अब आज अचानक से मंगलवार सुबह सुबह जीतन राम मांझी ने विजय कुमार चौधरी से मुलाकात की थी। बाद में उन्होंने यह भी कहा था कि वे अपनी परेशानियों को बताने के लिए vijay chaudhary से के पास गए थे, लेकिन वो कौन सी परेशानी थी इसे लेकर के मांझी ने कोई पत्ता नहीं खोला। लेकिन अब जो सूत्रों का कहना है उसके अनुसार उन्होंने अप, जो संतोष सुमन है उन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया है। इस्तीफे के पीछे की मूल वजह यह मानी जा रही है कि अब जीतन राम मांझी इसके लिए स्वतंत्र हैं कि उनकी पार्टी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा अगले लोकसभा चुनाव के पहले महागठबंधन से अलग होकर के एनडीए में जा सकती है। यानी कि nitish kumar जो कि देश भर में विपक्ष को एकजुट करने के लिए लगातार प्रयासरत हैं, उनके इस पहल को एक बड़ा झटका bihar में ही लगा है और उनके सबसे विश्वस्तों में एक माने जाने वाले जीतन राम मांझी ने अब उनसे अब किनारा करने का मन बना लिया है। इसी क्रम में उनके बेटे संतोष सुमन ने अब नीतीश मंत्रिमंडल से इस्तीफा दिया है।
और सूत्रों का कहना है कि उनका इस्तीफा फिलहाल vijay chaudhary के पास गया है, यानी कि यह जो इस्तीफे की बातें सामने आई हैं इस पर अभी nitish kumar के, के लिए मुहर लगना शेष है और इस पर क्या अब सरकार की प्रतिक्रिया होती है और जीतन राम मांझी के द्वारा इस इस्तीफे की क्या पुष्टि कराई जाती है, हम आपको तमाम अपडेट्स बताएंगे। फिलहाल हम आपको सूत्रों के अनुसार जो खबर आई है यह बताकर छोड़े जा रहे हैं कि संतोष सुमन ने नीतीश मंत्रिमंडल से इस्तीफा दे दिया है।